नमस्कार। चलिए पढ़िए मेरे साथ एक बहुत ही खूबसूरत कहानी जो आपको ये सिखाएगी कि जीवन में अपनी सोच को, अपनी थिंकिंग पॉजिटिव रखना कितना ज़रूरी है, सकारात्मक सोच रखना कितना ज़रूरी है और हमारी आधी बीमारी हमारी सोच पर निर्भर करती है। हम खुद अपनी बीमारी का आधा इलाज कर सकते हैं अगर हम सकारात्मक सोचें, अगर हम अपने जीवन में अपने लिए कुछ उद्देश्य रखें। चलिए शुरू करते हैं। The Last Leaf यानी अंतिम पत्ती, O' Henry इसके राइटर हैं। In a small part of the city west of Washington Square. In a small part, एक छोटे से भाग में, ऑफ द सिटी शहर के, west of Washington Square, Washington Square के पश्चिम में। The streets have gone wild, गलियाँ जैसे पागल हो गई हैं। The streets have gone wild, गलियाँ पागल हो गई हैं। ये एक और दूसरा टेक्स्ट है जिसमें लिखा हुआ है the streets have gone crazy. और एनसीईआरटी का अगर आप सिलेबस लेंगे तो उसमें ये दो पैराग्राफ तो आपको मिलेंगे ही नहीं, इसलिए अगर आपका टेक्स्ट अलग है जो आपके यहाँ प्रेस्क्राइब्ड है तो परेशान होने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि स्टोरी तो सेम है, टेक्स्ट थोड़ा बहुत डिफरेंट हो गया है अलग अलग बुक्स में, तो चिंता की कोई बात नहीं, पढ़िए मेरे साथ। The streets have gone wild मतलब गलियाँ जैसे पागल हो गई हैं। दे टर्न, वो मुड़ती हैं, इन डिफरेंट डायरेक्शंस, अलग अलग दिशाओं में। दे आर ब्रोकन, वो टूटी हुई हैं, इनटू स्मॉल पीसेस, छोटे छोटे टुकड़ों में, कॉल्ड प्लेसेस, जिनको के प्लेसेस कहा जाता है। One street goes across itself, एक गली जाती है अक्रॉस इटसेल्फ, अपने आप को क्रॉस करके, अपने आप को काट कर, वन और टू टाइम्स, एक या दो बार। अ पेंटर, एक चित्रकार, वंस डिस्कवर्ड, उस एक बार उसको पता चला, समथिंग, कोई चीज, पॉसिबल, संभव, एंड वैल्यूएबल, और कीमती, अबाउट द स्ट्रीट, इस गली के बारे में। यानी एक बार एक पेंटर को लगा कि इस गली में कुछ संभावनाएँ हैं, इस गली में रहा जा सकता है, इस गली में पेंटिंग की जा सकती है, तो वो इस गली में आकर बस गया। Suppose a painter had some painting materials, suppose मतलब मान लीजिए, अ पेंटर एक चित्रकार, हैड यानी उसने लिया, सम पेंटिंग मटेरियल्स यानी पेंट करने के लिए कुछ सामग्री जैसे कि colours, brush, for which he had not paid, जिसके लिए कि उसने पैसा नहीं चुकाया, यानी उधार लिया उसने ये सारा सामान। सपोज मान लीजिए, ही हैड नो मनी, उसके पास कोई पैसा था ही नहीं जिससे वो चुकाता।
सपोज़ मान लीजिए अ मैन केम, एक आदमी आया टू गेट द मनी, उससे पैसा लेने के लिए, जहाँ से इसने लिया था वो आदमी आया। The man might walk down that street, तो ये जो आदमी है जो पैसा लेने आया है वो चल सकता है, घूम सकता है उस गली में, यानी उस गली में चला एंड सडनली और अचानक मीट हिमसेल्फ, यानी अपने आप को उसने पाया कमिंग बैक, वापस आते हुए, without having received a cent, without बिना हैविंग रिसीव्ड प्राप्त किए अ सेंट एक भी पैसा, यानी गया था वो उस पेंटर से पैसा लेने, लेकिन अब क्योंकि पहले ही आपको बता दिया कि गलियाँ तो बड़ी घुमावदार हैं, गलियाँ तो पागल हैं, एक दूसरे मतलब एक दूसरे को नहीं अपने आप को ही कई बार काटती हैं, तो जहाँ से घुसा था गली में वो आदमी पेंटर के पास जाने के लिए, वहीं से वापस भी निकल आया, यानी पेंटर तक तो वो पहुँचा ही नहीं, घूम घाम के वापस निकल आया, उसको वो जगह ही नहीं मिली जहाँ पेंटर रहता था। तो इतनी घुमावदार गलियाँ हैं। This part of the city, ये जो भाग है शहर का, is called Greenwich village, इसको कहा जाता है ग्रीनविच गाँव। And to old Greenwich village, और इस पुराने ग्रीनविच गाँव में द पेंटर्स सून केम, जो चित्रकार हैं वो जल्दी ही आए, यानी उनको अच्छा लगा, जो पेंटर्स को यहाँ बसना अच्छा लगा, तो जल्दी जल्दी यहाँ पर और चित्रकार आए। हियर यहाँ दे फाउंड उनको मिल गए रूम्स कमरे, दे लाइक जो उनको पसंद हैं, विद गुड लाइट अच्छी रोशनी के साथ, क्योंकि पेंटर्स पेंटिंग करते हैं तो उनको अच्छी रोशनी चाहिए ना, कम रोशनी होगी तो अपना काम नहीं कर पाएँगे, तो अच्छी रोशनी वाले कमरे and at a low cost और कम कीमत पर, क्योंकि पेंटर्स की, हालाँकि जो बड़े पेंटर्स हैं उनकी तो इनकम बहुत होती है, भाई जैसे एम एफ हुसैन हैं और बाकी लोग हैं, लेकिन हर पेंटर की इनकम इतनी ज़्यादा नहीं होती, तो उनको लो कॉस्ट पर चाहिए होते हैं कमरे। तो ये वो जगह है जहाँ पर उनको लो कॉस्ट पर यानी कम कीमत पर कमरे मिल गए और जहाँ लाइट भी अच्छी आती है। Sue and Johnsy lived, Sue और जॉन्सी रहती थीं। आपकी एनसीईआरटी की अगर बुक है तो उसमें यहीं से शुरू होती है आपका टेक्स्ट, ऊपर वाले दो पैराग्राफ्स नहीं दिए हुए हैं एनसीईआरटी की बुक्स में। Sue and Johnsy lived, Sue और जॉन्सी रहती थीं, ये दो फीमेल पेंटर्स हैं, महिला चित्रकार हैं। एट द टॉप मीन्स ऊपरी हिस्से में, ऑफ अ बिल्डिंग एक इमारत के, विद थ्री फ्लोर्स, और ये इमारत कैसी है जिसके कि तीन फ्लोर हैं, यानी तीन मंजिला इमारत है जिसके के ऊपरी हिस्से में, सबसे ऊपरी हिस्से में वो रहती हैं दोनों।
One of these young women इन युवतियों में से एक केम आई थी फ्रॉम मेन ये एक जगह है अमेरिका में द अदर फ्रॉम कैलिफ़ोर्निया और दूसरी कैलिफ़ोर्निया से ये भी अमेरिका में एक जगह है। They had met वो मिली थी एट अ रेस्टोरेंट एक रेस्टोरेंट में ऑन एट्थ स्ट्रीट ये एक जगह है तो एट्थ स्ट्रीट में एक रेस्टोरेंट है जहाँ वो मिली थी। There they discovered वहाँ पर उनको पता चला that they like the same kind of art that के they like उनको पसंद था द सेम काइंड एक ही प्रकार की आर्ट कला the same kind of food एक ही प्रकार का भोजन and the same kind of clothes और एक ही प्रकार के कपड़े। सो, इसलिए they decided उन्होंने निश्चय किया टू लिव रहने का एंड वर्क काम करने का टुगेदर साथ साथ आप जानते हैं ना दोस्ती ऐसे ही बनती है जब आपकी कुछ चीज़ें मिलती हैं जब आपकी पसंद नापसंद मिलती हैं तो दोस्ती हो जाती है। ऐसे ही इन दोनों की दोस्ती हो गई क्योंकि उनकी पसंद एक जैसी थी। That was in the spring ये हुआ स्प्रिंग में यानी इन लोगों की जो दोस्ती हुई वो स्प्रिंग में हुई। और दूसरे टेक्स्ट में लिखा हुआ है कि that was in May यानी ये मई के महीने में हुआ। यूरोप में आ, अमेरिका में अप्रैल मई में स्प्रिंग सीज़न आता है तो एक ही बात है अगर ये लिखा हुआ है that was in the spring या फिर ये लिखा हुआ है that was in May मई के महीने में हुआ। टुवर्ड विंटर यानी जब सर्दी आई तो क्या हुआ? अ कोल्ड स्ट्रेंजर एक ठंडा अजनबी एंटर्ड घुस गया ग्रीनविच विलेज ग्रीनविच गाँव में एक ठंडा अजनबी घुस आया। No one could see him और कमाल की बात यह है कि no one could see him उसको कोई देख नहीं सकता था। ही वॉक्ड अराउंड वो चारों तरफ़ घूम रहा था। टचिंग छूते हुए, स्पर्श करते हुए वन पर्सन here एक आदमी को यहाँ पर एंड अनदर there और दूसरे को वहाँ पर, एक आदमी को यहाँ छू लिया, दूसरे को वहाँ छू लिया। विद his IC fingers अपनी बर्फीली उंगलियों से। He was वो था अ बैड सिकनेस एक बुरी बीमारी। डॉक्टर्स कॉल्ड हिम डॉक्टर्स उसको पुकारते थे निमोनिया। निमोनिया की स्पेलिंग देख लीजिएगा पी से स्टार्ट होता है लेकिन प्रोनाउंस नहीं होता। प्रोनाउंस हम इसको न्यूमोनिया करते हैं पी साइलेंट रहता है। तो इसको पर्सोनिफाई कर दिया ऑथर ने, जैसे एक आदमी हो और वो इधर उधर घूम रहा है ग्रीनविच गाँव में, एक आदमी को यहाँ छू लिया, दूसरे को वहाँ छू लिया और जिसको छूता है उसको बिस्तर में लिटा देता है, बीमार कर देता है।
On the east side of the city on the east side यानी पूरब की ओर ऑफ the city शहर की ही हरीड वो तेजी से चला। टचिंग छूते हुए मैनी पीपल बहुत सारे लोगों को बट लेकिन इन द नैरो स्ट्रीट्स पतली गलियों में ऑफ ग्रीनविच विलेज ग्रीनविच गाँव की ही did not move वो नहीं चला सो क्विकली इतनी तेज। पतली गलियों में ठंडी हवा मतलब इतनी तेज़ी से नहीं घुस पाती ना नैरो स्ट्रीट्स में। तो यही कहने का मतलब है कि ग्रीनविच गाँव की जो नैरो स्ट्रीट्स थी, पतली गलियाँ, उनमें वो इतनी तेज़ी से नहीं चल पाया। मिस्टर निमोनिया, ये जो मिस्टर निमोनिया हैं वॉज़ not नहीं थे अ नाइस ओल्ड जेंटलमैन एक अच्छे भले बुज़ुर्ग सज्जन। अ नाइस ओल्ड जेंटलमैन एक भले बुज़ुर्ग सज्जन वुड not hurt चोट नहीं पहुंचाते। अ वीक लिटिल वुमन एक कमज़ोर छोटी औरत मतलब युवा महिला को, यानी कि युवती को फ्रॉम कैलिफ़ोर्निया जो कि कैलिफ़ोर्निया से आई थी। बट मिस्टर निमोनिया लेकिन महाशय निमोनिया ने टच्ड छू लिया जॉन्सी को। कैसे? विद his cold fingers अपनी ठंडी उंगलियों से, अपनी बर्फीली उंगलियों से। She lay on her bed वो अपने बिस्तर पर लेट गई। यानी जैसे ही निमोनिया साहब ने छुआ उसको तो वो बिस्तर पर पड़ गई। ऑलमोस्ट लगभग विदाउट मूविंग बिना हिले। एंड she looked और उसने देखा थ्रू द विंडो खिड़की में से होकर एट द वॉल दीवार पर ऑफ़ द हाउस घर की नेक्स्ट टू हर जो उसके अगले वाला घर था, उसके बगल में जो घर था, उसके खिड़की के सामने जो घर था, उसकी दीवार की तरफ़ वो देखने लगी। वन मॉर्निंग एक सुबह द बिज़ी डॉक्टर व्यस्त चिकित्सक, डॉक्टर्स तो बिज़ी रहते हैं, आपको मालूम ही है, स्पोक बोला टू स्यू स्यू से, यानी उसकी जो सहेली साथ में रह रही थी उससे अलोन अकेले में इन द हॉल हॉल में। वेयर जहाँ Johnsy could not hear Johnsy सुन ना पाए। She has a very small chance यानी उसका चांस बहुत कम है, यानी उसके बचने के अवसर बहुत कम हैं। जो दूसरा टेक्स्ट है उसमें दिया हुआ है कि दस में से एक चांस है उसके बचने का तो बहुत वेरी स्मॉल हो गया दस में से एक। He said उसने कहा she has a chance उसके पास अवसर है।
मौका है जीने का। If she wants to live, अगर वो जीना चाहे। If people, अगर लोग, डोंट वांट टू लिव, जीना नहीं चाहते, आई कान डू, मैं नहीं कर सकता, मच, ज़्यादा, फॉर देम, उनके लिए। ध्यान से सुन लीजिएगा ये बात डॉक्टर साहब की, बहुत सही बात उन्होंने बोली है। कोई भी डॉक्टर आपके लिए कुछ नहीं कर सकता अगर आप जीना नहीं चाहते। तो हमेशा अपनी जो विल पावर है उसको स्ट्रांग रखिए। Your little lady, your little lady ये जोन्सी के लिए कहा है, तुम्हारी छोटी सी सहेली, हैज़ डिसाइडेड, उसने निश्चय कर लिया है, उसने सोच लिया है, पक्का मान लिया है, दैट के she is not going to get well, वो ठीक होने वाली नहीं है। इज़ देयर समथिंग, क्या कोई चीज़ है, दैट इज़ ट्रबलिंग हर, जो उसको परेशान कर रही हो, जो उसको कष्ट दे रही हो। तो स्यू कहती है शी ऑलवेज वांटेड, वो हमेशा से चाहती थी, to go to Italy, Italy जाना, एंड पेंट, और चित्रकारी करना, बनाना, अ पिक्चर, एक तस्वीर, of the Bay of Naples, Naples की खाड़ी की। सेड स्यू, स्यू ने कहा, पेंट नॉट पेंट, यानी चित्रकारी, चित्रकारी नहीं, कोई और चीज़ है, मतलब चित्रकारी तो ऐसी चीज़ नहीं है ना, इतनी चिंता की बात हो कि कोई व्यक्ति बीमार पड़ जाए और इतना बीमार हो जाए कि जीना ही ना चाहे, कोई और बात है ना। पेंट नॉट पेंट, ये पेंट या चित्रकारी तो नहीं हो सकती। इज देयर एनीथिंग, क्या कोई और चीज़ है, worth being troubled, worth means लायक, बीइंग ट्रबल्ड परेशानी, अबाउट बारे में, यानी जिसके बारे में परेशानी हो सके, जिसको सोच के व्यक्ति परेशान हो सके, क्या ऐसी कोई और चीज़ है क्या? अ मैन, जैसे कि कोई आदमी हो, उसकी लाइफ में कोई पुरुष हो। अ मैन सैड स्यू, स्यू ने कहा आदमी, इज अ मैन वर्थ, क्या एक आदमी इस लायक होता है? यानी स्यू के लिए आदमी इम्पोर्टेंट नहीं है, यानी एक पुरुष का एक महिला की ज़िंदगी में होना इम्पोर्टेंट नहीं है। तो कह रही है आदमी, ये वो भी कोई इस लायक होता है कि उसके बारे में सोच के परेशान हुआ जा सके? नो डॉक्टर, नहीं doctor, there is not a man, कोई आदमी नहीं है। इट इज वीकनेस, ये कमजोरी है। सैड द डॉक्टर, डॉक्टर ने कहा, आई विल डू, मैं करूँगा, ऑल, वो सब कुछ, I know, जो मैं जानता हूँ, हाउ टू डू, कि कैसे किया जाए। बट, लेकिन, व्हेन, जब, अ सिक पर्सन, एक बीमार आदमी, बिगिंस टू फील, महसूस करने लगता है, he is going to die, कि वो मरने जा रहा है, half my work is useless, तो मेरा आधा काम बेकार हो जाता है।
टॉक टू हर, उससे बात करो, अबाउट न्यू विंटर क्लोथ्स, नए विंटर क्लोथ्स यानी सर्दी के कपड़ों के बारे में। If she were interested, अगर वो इंटरेस्टेड हो जाएगी यानी वो रुचि लेगी, इन द फ्यूचर, भविष्य में, हर चांसेस, तो उसका अवसर, उसके चांसेस वुड बी बेटर, बेहतर हो जाएंगे, यानी उसके अच्छे होने के ज़्यादा अवसर होंगे यदि वो भविष्य के बारे में सोचेगी। After the doctor had gone, जब डॉक्टर चला गया यानी डॉक्टर के जाने के बाद, स्यू वेंट, स्यू गई, इनटू the work room, अपने काम करने वाले कमरे में, टू क्राई, रोने के लिए, अकेले में रोने के लिए गई, क्योंकि अपनी सहेली के सामने रोएगी तो उसको दुख होगा ना, जॉन्सी के सामने रोना पॉसिबल नहीं है, डॉक्टर के सामने भी रोना पॉसिबल नहीं है, तो वो अकेली रोने के लिए कमरे में गई। Then तब, she walked into, वो गई जॉन्सीज रूम, जॉन्सी के कमरे में। She carried, वो ले गई some of her painting materials, अपना कुछ चित्रकारी करने का सामान, एंड she was singing, और वो गा रही थी। दूसरे टेक्स्ट में इसको विस्लिंग किया लिखा हुआ है कि वो सीटी बजा रही थी। जॉन्सी ले there, Johnsy वहाँ लेटी हुई थी, वेरी थिन, बहुत कमज़ोर, बहुत पतली दुबली, एंड वेरी क्वाइट, और बहुत शांत। हर फेस, उसका चेहरा, वॉज टर्न्ड, मुड़ा हुआ था, टुवर्ड the window, खिड़की की तरफ। स्यू स्टॉप्ड सिंगिंग, स्यू ने गाना बंद कर दिया, थिंकिंग, सोचते हुए, दैट के जॉन्सी वॉज एस्लीप, जॉन्सी सोई हुई है। Sue began to work, Sue काम करने लगी। एज she worked, जैस जब वो काम कर रही थी, she heard, उसने सुनी, अ लो साउंड, एक धीमी आवाज़, अगेन एंड अगेन, bar bar. She went, वो गई, क्विकली, तेजी से, टू the bed side, बिस्तर की ओर। जॉन्सीज आईज, जॉन्सी की आंखें, वर ओपन वाइड, पूरी खुली हुई थीं। She was looking out, वो बाहर देख रही थी, the window, खिड़की से, एंड काउंटिंग काउंटिंग बैक, और गिनती जा रही थी, गिनती जा रही थी, वापस गिनती जा रही थी। ट्वेल्व, बारह, she said, and in a little later, और थोड़ी देर बाद, eleven and then ten and then nine, ग्यारह, फिर दस, फिर नौ, एंड then eight, और फिर आठ, एंड सेवन, और सात, ऑलमोस्ट टुगेदर, आठ और सात तो जैसे उसने एक साथ ही बोल दिए।
स्यू लुक्ड, स्यू ने देखा, आउट द विंडो, खिड़की से बाहर। व्हाट वॉज देयर, क्या था वहां पर, टू काउंट, गिनने के लिए। देयर वॉज, वहां पर था, ओनली द साइड वॉल, केवल एक तरफ की दीवार, ऑफ द नेक्स्ट हाउस, अगले घर की, अ शॉर्ट डिस्टेंस अवे, थोड़ी सी दूरी पर। द वॉल, दीवार, हैड नो विंडो, उसमें कोई खिड़की नहीं थी। एन ओल्ड, एक पुराना, ओल्ड ट्री, और पुराना पेड़, ग्रू, उगा हुआ था, अगेंस्ट द वॉल, दीवार के सहारे। द कोल्ड ब्रेथ, ठंडी हवा, ऑफ विंटर, जाड़े की, had already touched it, had already, already पहले ही, टच्ड इट, इसको छू चुकी थी, यानी उस पेड़ को छू चुकी थी। और जाड़े की ठंडी हवा जब किसी पेड़ को छू लेती है तो होता क्या है, उसकी पत्तियां गिरने लगती हैं। ऑलमोस्ट ऑल इट्स लीव्स, लगभग उसकी सारी पत्तियां हैड फॉलन, गिर चुकी थीं, फ्रॉम इट्स डार्क ब्रांचेस, उसकी डार्क ब्रांचेस, आपने देखा होगा कि जो ब्रांचेस का कलर होता है वो हल्का ब्राउन होता है या कभी काला भी पड़ जाता है, ज़्यादा पुरानी ब्रांचेस हो जाती हैं तो। इसलिए उसने कहा है गहरी शाखाओं के से उसके जो पत्ते थे लगभग गिर चुके थे। व्हाट इज इट डियर, क्या बात है प्रिय, आस्क्ड स्यू, स्यू ने पूछा। सिक्स सेड जॉन्सी, छह, जॉन्सी ने कहा, इन अ वॉइस, एक आवाज में, स्टिल लोअर, और भी ज्यादा धीमी। दे आर फॉलिंग, वो गिर रही हैं, फास्टर नाउ, अब और भी तेजी से। थ्री डेज एगो, तीन दिन पहले, there were almost a hundred, वहाँ लगभग सौ पत्तियां थीं। इट हर्ट माय हेड, ये मेरे सिर को चोट पहुंचाता था। कहने का मतलब ये हुआ मेरे सिर में दर्द हो जाता था। टू काउंट देम, उनको गिनने में। बट नाउ, लेकिन अब, इट्स इजी, ये आसान है। देयर गोज, अरे वो गई, अनदर वन, एक और गई। धीमी आवाज में बोला एक और गई। There are only five now, there are only five now, अब केवल पांच ही बची हैं। फाइव व्हाट डियर, अरे पांच क्या चीज। टेल योर स्यू, अपनी स्यू को तो बताओ क्या चीज पांच बची हैं। लीव्स, पत्तियां, ऑन द ट्री, पेड़ पर। When the last one falls, जब अंतिम पत्ती गिर जाएगी। वन यहाँ पर पत्ती के लिए आया है।
I must go too, too means भी, तो मैं भी चली जाऊंगी। जब आखिरी पत्ती गिर जाएगी ना इस पेड़ की, तो मैं भी इस दुनिया से चली जाऊंगी। I have known, मैं, मुझे पता है, that for three days, तीन दिन से, यानी तीन दिन पहले ही मुझे ये पता चल गया था कि जिस दिन इस पेड़ की आखिरी पत्ती गिरेगी उस दिन मैं भी चली जाऊंगी। Didn't the doctor tell you, क्या डॉक्टर ने तुम्हें ये बात नहीं बताई? देखिए कैसे इंसान के मन में ये बात बैठ जाती है, यानी उसकी सोच ही इस तरीके की हो जाती है कि अब मैं नहीं बचूंगा। जब व्यक्ति की सोच ऐसी हो जाती है कि मैं नहीं बचूंगा तो उसकी बॉडी भी उसी तरीके से रिएक्ट करने लगती है। आपको याद होगा कि अभी जब कोरोना की पहली और दूसरी लहर आई थी तो कितने लोग चले गए थे, उनमें से काफ़ी लोग ऐसे थे जो बच सकते थे, लेकिन वो पैनिक कर गए। उनके मन में ये बात घर कर गई कि हमें कोरोना हुआ है, अब हम नहीं बचेंगे। शायद उनमें से बहुत सारी जानें बच सकती थीं अगर वो लोग पैनिक ना करते, अगर वो लोग अपना, अपनी सोच को सकारात्मक रखते। आगे देखते हैं। ओह, I never heard, मैंने कभी नहीं सुनी, ऑफ सच अ थिंग, ऐसी कोई बात, ऐसी कोई चीज़ मैंने तो कभी नहीं सुनी। सैड स्यू, स्यू ने कहा। It doesn't have any sense, इसमें कोई अर्थ नहीं है। सेंस अर्थ इन it, इसमें यानी तुम्हारी इस बात में कोई अर्थ नहीं है, कोई मीनिंग नहीं है। What does an old tree have to do, यानी एक पुराने पेड़ का have to do क्या लेना देना हो सकता है, विद you तुमसे, एक पुराने पेड़ का तुमसे क्या लेना देना हो सकता है, और विद your getting well, या फिर तुम्हारे ठीक होने से क्या लेना देना हो सकता है। एंड you use to love, और तुम प्यार किया करती थी that tree, उस पेड़ को, सो मच, इतना ज्यादा। Don't be a little fool, इतनी छोटी बेवकूफ ना बनो। The doctor told me, doctor ने मुझे बताया, your chances, तुम्हारे अवसर, ऑफ गेटिंग वेल, अच्छे होने के हैं, यानी तुम अच्छी हो जाओगी, मुझे डॉक्टर ने बताया। ही टोल्ड मी, उसने मुझे बताया, this morning, आज सुबह ही तो बताया। He said, उसने कहा था, you had very good chances, कि तुम्हारे बचने के, सही होने के बहुत अवसर हैं।
बहुत संभावना है। Try to eat a little now try कोशिश करो टू ईट खाने की अ लिटिल थोड़ा सा नाउ अब अब थोड़ा सा खाने की कोशिश करो। एंड then और तब I will go back मैं वापस जाऊँगी टू वर्क काम पर। एंड then और तब I can sell मैं बेच पाऊँगी my picture अपनी तस्वीर। एंड then और तब I can buy मैं खरीद पाऊँगी समथिंग मोर कुछ और फॉर you तुम्हारे लिए टू ईट खाने के लिए टू मेक you strong जो कि तुम्हें मज़बूत बनाएगा। You don't have to buy तुमको नहीं खरीदना है एनीथिंग कुछ भी फॉर मी मेरे लिए सेड जॉन्सी जॉन्सी ने कहा। She still looked वो अभी भी देख रही थी आउट the window खिड़की के बाहर। There goes another एक और चली गई, एक और पत्ती गिर गई। No I don't want anything to eat I don't want मैं नहीं चाहती एनीथिंग कुछ भी टू ईट खाना, मैं कुछ भी नहीं खाना चाहती। Now there are four अब केवल चार बची हैं। I want to सी मैं देखना चाहती हूँ the last one अंतिम पत्ती को फॉल गिरते हुए बिफोर नाइट रात से पहले। Then I will go to और उसके बाद मैं भी चली जाऊँगी। जॉन्सी डियर प्यारी जॉन्सी सेड स्यू स्यू ने कहा will you promise मी क्या तुम मुझसे वादा करोगी टू क्लोज your eyes अपनी आँखें बंद करने का एंड कीप देम क्लोज्ड और उनको बंद रखने का? Will you promise क्या तुम वादा करोगी? Not to look out बाहर ना देखने का the window खिड़की से। अनटिल जब तक कि I finish working मैं काम करना समाप्त करूँ, मैं ये काम अपना समाप्त करूँ, तब तक तुम एक वादा करो, खिड़की से नहीं देखोगी। I must have this picture यानी मुझे ये तस्वीर करनी है रेडी तैयार टुमारो कल तक। I need the light मुझे रोशनी की ज़रूरत है। I can't cover the window और मैं इस खिड़की को कवर नहीं कर सकती, इसको बंद नहीं कर सकती, इस पर पर्दा भी नहीं डाल सकती, क्योंकि रोशनी चाहिए ना तस्वीर बनाने के लिए तो इसलिए तुम उधर मत देखो, अपनी आँखें बंद कर लो। कुडंट you work क्या तुम काम नहीं कर सकती इन the other room दूसरे कमरे में? आस्क्ड जॉन्सी जॉन्सी ने पूछा कोल्डली ठंडे तरीके से। ठंडे तरीके से क्या तुम दूसरे कमरे में काम नहीं कर सकती? ये ठंडा तरीका है।
I would rather be here by you मैं ज़्यादा पसंद करूँगी। I would rather का मतलब होता है ज़्यादा पसंद करना। तो मैं <coughs> ज़्यादा पसंद करूँगी बी here यहाँ रहना बाय you तुम्हारे साथ। सैड सीओ सीओ ने कहा एंड I don't want और मैं बिल्कुल नहीं चाहती यू तुमको टू लुक देखो तुम एट those leaves उन पत्तियों को। यानी मैं बिल्कुल नहीं चाहती कि तुम उन पत्तियों की तरफ़ देखो भी। तो जब कोई हमारा चाहने वाला जो हमारी सेवा कर रहा है, हमको ऐसे डांट देता है तो हम मान जाते हैं ना, बी, और बीमार होते हैं तो वैसे भी असहाय होते हैं, उसकी बात मान ही लेते हैं। तो जॉन्सी ने भी उसकी बात मान ली। देखिए क्या कह रही है। Tell me as soon as you have finished tell me मुझे बता देना एज सुन एज जैसे ही you have finished तुम्हारा काम समाप्त हो जाए सैड जॉन्सी जॉन्सी ने कहा। She closed her eyes उसने अपनी आँखें बंद कर ली एंड ले और लेट गई वाइट एंड स्टिल वाइट मतलब सफ़ेद, क्योंकि बीमार व्यक्ति होता है तो पीला पड़ जाता है और इधर ये तो गोरे लोग हैं तो ये तो और भी सफ़ेद पड़ जाते हैं। तो सफ़ेद एंड स्टिल मतलब शांत। Because I want to see क्योंकि मैं चाहती हूँ the to सी देखना The Last Leaf अंतिम पत्ती को फॉल गिरते हुए। I have done मैंने किया है एनफ वेटिंग काफ़ी इंतज़ार, पर्याप्त इंतज़ार मैंने किया है। I have done मैंने किया है एनफ थिंकिंग पर्याप्त विचार मैंने काफ़ी सोचा है। I want to go मैं जाना चाहती हूँ सेलिंग तैरते हुए down down like one of those leaves नीचे और नीचे उन पत्तियों में से एक की तरह। पत्ती जब पेड़ से गिरती है तो आप देखिए कभी पत्ती को गिरते हुए धीरे धीरे तैरती हुई नीचे और नीचे चलती जाती है, चलती जाती है, ज़मीन पर गिर जाती है। तो वैसे ही मैं भी गिरना चाहती हूँ, मैं भी नीचे जाना चाहती हूँ। ट्राई टू स्लीप सोने की कोशिश करो सैड स्यू स्यू ने कहा। आप स्यू को थोड़ा डांटना पड़ रहा है ना? दोस्तों को ऐसे डांटना पड़ता है। I must call Behram ये बहरमैन एक और व्यक्ति है। आ, अभी इसके बारे में आपको और पता चलेगा कि मुझे बहरमैन को बुलाना है टू कम अप आने के लिए हियर यहाँ पर। I want to paint a man मैं पेंट करना चाहती हूँ चित्र बनाना चाहती हूँ एक आदमी का इन this picture इस तस्वीर में। And I will make him और मैं कहूँगी लुक लाइक अच्छा and I will make him और मैं उसको बनाऊँगी। ये जो तस्वीर मैं बनाऊँगी वो लुक लाइक बहरमैन बहरमैन का जैसा आदमी बनाऊँगी इस तस्वीर में। I won't be gone a minute don't try to move till I come back I won't be gone यानी मैं जो जाऊँगी तो एक मिनट से ज़्यादा नहीं लगाऊँगी। I won't be gone a minute यानी मैं एक मिनट से ज़्यादा के लिए नहीं जाऊँगी। Don't try कोशिश मत करना टू मूव हिलने की टिल I come back जब तक मैं वापस ना आऊँ। अब ओल्ड बेयरमैन के बारे में सुनिए कि बेयरमैन है कौन। Old Behrman was a painter ये एक पेंटर था, चित्रकार था। Who lived जो रहता था ऑन द फ़र्स्ट फ्लोर पहली मंजिल पर ऑफ़ their house उनके घर के। ये सभी लोग चित्रकार हैं तो स्यू और जॉन्सी ये भी चित्रकार हैं, ये उस बिल्डिंग की सबसे ऊपर की मंजिल पर रहती हैं और ये जो बहरमैन है, ये फ़र्स्ट फ्लोर पर रहता है। He was past sixty वो साठ साल से ऊपर का था। पास्ट सिक्सटी अगर सिक्सटी होता तो साठ साल का था, लेकिन पास्ट सिक्सटी मतलब साठ साल से ऊपर का था। He had had no success ये हैड हैड दो बार आया है, एक हैड हेल्पिंग वर्ब है और दूसरा हैड मेन वर्ब है। He had had no success उसको कोई सफलता नहीं मिली थी एज अ पेंटर एक चित्रकार के रूप में। फॉर फोर्टी ईयर्स चालीस साल तक ही हैड पेंटेड उसने तस्वीरें बनाई थी without ever painting a good picture without बिना एवर कभी पेंटिंग बनाए हुए अ गुड पिक्चर एक अच्छी तस्वीर। यानी कभी भी वो एक अच्छी तस्वीर नहीं बना पाया चालीस साल में। ही हैड ऑलवेज टॉक्ड वो हमेशा बात किया करता था ऑफ़ पेंटिंग चित्रित करने की अ ग्रेट पिक्चर एक महान तस्वीर अ मास्टरपीस मास्टरपीस क्या होता है? ये होता है उत्कृष्ट, सर्वोत्कृष्ट कृति। अब ये तो हो गई शुद्ध हिंदी। कैसे अगर आप इसको एक्सप्लेन करना चाहें तो बेहतरीन नमूना किसी भी आर्ट का। जैसे कि अगर आप फ़िल्मों की बात करें तो बाहुबली मास्टरपीस है, मुग़ल आज़म अपने आप में मास्टरपीस है। अगर आप पेंटिंग की बात करें तो मोनालिसा अपने आप में मास्टरपीस है। तो मास्टरपीस होता है जो बेस्ट पीस होता है। तो वो एक सर्वोत्कृष्ट कृति बनाने की बात किया करता था। बट लेकिन he had never yet started it उसने अभी तक कभी इसको शुरू ही नहीं किया था।
He got उसे मिल जाया करता था अ लिटिल मनी थोड़ा सा पैसा बाय लेटिंग अदर्स यानी दूसरों को करने देकर पेंट चित्रकारी पिक्चर्स तस्वीरों की ऑफ़ हिम उसकी। यानी अपनी तस्वीरें बनवाकर वो पैसे कमा लिया करता था। एक मॉडल की तरह वो काम करता था, जैसे कि अभी सीओ ने कहा था कि मैं उसके जैसा आदमी बनाना चाहती हूँ तो उसको यहाँ बिठाऊँगी और उसको देखकर उसके जैसी तस्वीर बनाऊँगी। तो अपनी तस्वीरें बनाने देकर वो पैसे कमा लेता था। ही ड्रिंक वो पीता था टू मच बहुत ज़्यादा, यानी वो बहुत ज़्यादा शराब पीता था। ही स्टिल टॉक्ड वो अभी भी बात किया करता था ऑफ़ his great masterpiece अपनी महान सर्वोत्कृष्ट कृति की। एंड और ही बिलीव्ड वो विश्वास करता था दैट के it was his special duty it was ये थी हिज उसकी स्पेशल ड्यूटी उसका विशेष कर्तव्य था ये टू do करना एवरीथिंग हर चीज़ पॉसिबल संभव, जो कि संभव हो टू हेल्प मदद करने के लिए स्यू एंड जॉन्सी स्यू और जॉन्सी की। स्यू फाउंड हिम स्यू को वो मिला स्यू ने उसको पाया इन his dark room अपने अंधेरे कमरे में एंड she knew और वो जान गई that he had been drinking कि वो शराब पी रहा था। She could smell it वो इसको सूंघ सकती थी। She told him उसने उसको बताया। स्यू ने मतलब बहरमैन को बताया अबाउट जॉन्सी जॉन्सी के बारे में एंड और the leaves on the vine उन पत्तियों के बारे में जो कि वाइन होती है लता या बेल बेल पर थी। अभी तक तो पेड़ की बात हो रही थी, अब बात हो रही है लता। तो मतलब उसका वही है कि जो पेड़ पर पत्तियाँ थी उनके बारे में बताया। She said उसने कहा that she was afraid उसे डर लग रहा था that Johnsy would indeed sail down कि जोन्सी वास्तव में चली जाएगी down down like the leaf नीचे और नीचे पत्ती की तरह, यानी वो भी गिरती चली जाएगी, उसका स्वास्थ्य गिरता चला जाएगा पत्ती की तरह। हर होल्ड उसकी पकड़ ऑन the world संसार पर वॉज़ ग्रोइंग वीकर कमज़ोर होती जा रही थी। ओल्ड बहरमैन बूढ़ा बहरमैन शाउटेड चिल्लाया his anger गुस्से में ओवर सच एन आइडिया ऐसे एक विचार पर। यानी इस बात को सुनकर बहरमैन को बड़ा गुस्सा आया और वो गुस्से में चिल्लाया। व्हाट क्या?
ही क्राइड वो चिल्लाया। Are there such fools ऐसे बेवकूफ़ भी होते हैं क्या दुनिया में? Are there such fools ऐसे बेवकूफ़ भी होते हैं? Do people die क्या लोग मर जाते हैं? Because क्योंकि लीव्स ड्रॉप पत्तियाँ गिर रही हैं ऑफ़ अ ट्री एक पेड़ से। I have not heard मैंने नहीं सुना ऑफ़ सच अ थिंग ऐसी किसी चीज़ के बारे में मैंने तो कभी नहीं सुना। नो no, नहीं I will not come up मैं नहीं आऊँगा। एंड सिट और मैं नहीं बैठूँगा while you make a picture of me जबकि तुम मेरी एक तस्वीर बनाओगी यानी अब मैं मॉडल का काम तुम्हारे लिए नहीं करूँगा। Why do you allow her तुम उसे अनुमति क्यों देती हो? टू थिंक सोचने की सच अ थिंग ऐसी बात यानी तुम उसे ऐसी बात सोचने ही क्यों देती हो? That poor little Johnsy बेचारी छोटी सी जॉन्सी यानी उसके कंपैरिजन में तो वो छोटी ही है ना अभी। ये यंग वुमेन है और वो साठ से ऊपर का है तो बेचारी छोटी सी Johnsy. She is very sick and weak वो बहुत बीमार है और कमज़ोर है सेड स्यू स्यू ने कहा। The sickness has put these strange ideas into her mind the sickness बीमारी ने हैज़ पुट रख दिया है, भर दिया है। These strange ideas इन विचित्र विचारों को इनटू हर माइंड उसके दिमाग में। Mister Behrman if you won't come अगर तुम ना आना चाहो you want तो मत आओ। बट I don't think लेकिन मुझे नहीं लगता you are very nice तुम बहुत अच्छा कर रहे हो। अगर तुम नहीं आ रहे हो तो तुम बहुत अच्छा कर रहे हो, ऐसा मुझे नहीं लगता। This is like a woman ये तो औरतों वाली बात हुई, यही औरतों वाली बात है। शाउटेड बहरमैन बहरमैन चिल्लाया। Who said किसने कहा I will not come मैं नहीं आऊँगा। गो जाओ आई कम विद you मैं तुम्हारे साथ आ रहा हूँ। फॉर हाफ़ एन आवर आधे घंटे से I have been trying मैं कोशिश कर रहा हूँ टू से कहने की दैट I will come कि मैं आऊँगा। गॉड हे भगवान this is not any place ये कोई जगह नहीं है फॉर समवन किसी व्यक्ति के लिए सो गुड जो कि इतना अच्छा हो। एज जॉन्सी जैसे कि जॉन्सी है, जॉन्सी जैसे अच्छे व्यक्ति के लिए ये कोई जगह नहीं है टू लाई सिक बीमार पड़ने की। सम डे किसी दिन आई शैल पेंट मैं चित्रित करूँगा माय मास्टरपीस अपनी सबसे अच्छी कृति। एंड और we shall all go away from here हम सब चले जाएँगे यहाँ से। गॉड यस हाँ भगवान, हम सब चले जाएँगे।
Johnsy was sleeping, Johnsy सो रही थी व्हेन they went up, जब वो ऊपर गए। स्यू कवर्ड, स्यू ने ढक दिया द विंडो, खिड़की को, एंड टुक बहरमैन, और बहरमैन को ले गई इनटू द अदर रूम, दूसरे कमरे में। देयर, वहाँ पर, दे लुक्ड आउट, उन्होंने बाहर देखा, द विंडो, खिड़की को, यानी खिड़की से बाहर देखा, फियरफुली, डरते हुए, एट द ट्री, पेड़ की ओर। Then they looked at each other, फिर उन्होंने एक दूसरे की ओर देखा। Other, each other for a moment, एक पल के लिए, विदाउट स्पीकिंग, बिना बोले। अ कोल्ड रेन, एक ठंडी बरसात, वॉज फॉलिंग, गिर रही थी, विद अ लिटिल स्नो, थोड़ी थोड़ी बर्फ के साथ, इन इट टू, जो कि उसमें थी। बहरमैन सेट डाउन, बहरमैन बैठ गया, and Sue began to paint, और स्यू चित्रकारी करने लगी, तस्वीर बनाने लगी। She worked, उसने काम किया, through most of the night, ज़्यादातर रात, यानी पूरी रात के दौरान। इन द मॉर्निंग, सुबह में, आफ्टर एन आवर स्लीप, एक घंटे की नींद के बाद, she went, वो गई, टू जॉन्सीज बेड साइड, जॉन्सी के बिस्तर के पास। Johnsy with wide open eyes, Johnsy पूरी खुली आँखों से, वॉज लुकिंग, देख रही थी, टुवर्ड द विंडो, खिड़की की तरफ। I want to सी, मैं देखना चाहती हूँ। She told Sue, उसने स्यू को बताया। Sue took the cover, Sue ने पर्दा हटा दिया, फ्रॉम द विंडो, खिड़की से। बट, लेकिन, आफ्टर द बीटिंग रेन, यानी तेज बारिश के बाद, एंड द वाइल्ड विंड, और तेज हवा के बाद, जंगली हवा के बाद, यानी जंगली क्या होती है, अनकंट्रोल्ड, बहुत तेज जब होती है, दैट हैड नॉट स्टॉप्ड, जो कि नहीं रुकी थी, थ्रू द होल नाइट, पूरी रात के दौरान, देयर स्टिल वॉज, वहाँ अभी भी थी, वन लीफ, एक पत्ती, टू बी सीन, दिखाई दे रही थी, अगेंस्ट द वॉल, दीवार के सहारे। इट वॉज द लास्ट, ये अंतिम थी, ऑन द ट्री, पेड़ पर। इट वॉज स्टिल, ये अभी भी थी, डार्क ग्रीन, गहरी हरी, नियर द ब्रांच, शाखा के पास। बट, लेकिन, एट द एजेस, किनारों पर, इट वॉज टर्निंग येलो, ये पीली पड़ती जा रही थी, विद एज, समय के साथ।
देयर वहाँ इट वॉज़ हैंगिंग ये लटक रही थी फ्रॉम अ ब्रांच एक शाखा से नियरली ट्वेंटी फीट एबव लगभग बीस फीट ऊपर द ग्राउंड ज़मीन से। It is the last one ये अंतिम है सैड जॉन्सी जॉन्सी ने कहा। I thought मैंने सोचा था इट वुड श्योरली फॉल ये पक्का गिर जाएगी ड्यूरिंग द नाइट रात के दौरान। I heard मैंने सुना था द विंड हवा को। इट विल फॉल टुडे ये आज गिर जाएगी। एंड I shall die और मैं मर जाऊँगी। एट द सेम टाइम उसी समय। डियर डियर जॉन्सी प्यारी प्यारी जॉन्सी सैड स्यू स्यू ने कहा थिंक ऑफ़ मी मेरे बारे में तो सोचो। इफ़ यू वोंट थिंक अगर तुम नहीं सोचती ऑफ़ योर सेल्फ अपने बारे में। अगर तुम अपने बारे में नहीं सोचती तो कम से कम मेरे बारे में तो सोचो। व्हाट वुड आई डू मैं क्या करूँगी? But Johnsy did not answer Johnsy ने जवाब नहीं दिया। The most lonely thing in the world the most सबसे ज़्यादा लोनली एकाकी थिंग चीज़ इन द वर्ल्ड संसार में इज़ अ सोल वो आत्मा है। व्हेन जब इट इज़ प्रिपेयरिंग ये तैयारी कर रही होती है टू गो जाने की ऑन इट्स फार जर्नी अपनी दूर की यात्रा पर, अपनी अंतिम यात्रा पर। द टाइज वो बंधन दैट हेल्ड जो उसको बांधे थे, हर उसको टू फ्रेंडशिप दोस्ती के साथ एंड टू अर्थ और धरती के साथ वर ब्रेकिंग टूट रहे थे वन बाय वन एक एक करके। द डे दिन स्लोली पास्ट धीरे धीरे गुजर गया। एज इट ग्रू डार्क जब अंधेरा हुआ दे कुड स्टिल सी वो अभी भी देख पा रही थी द लीफ पत्ती को हैंगिंग लटके हुए फ्रॉम इट्स ब्रांच इसकी शाखा से अगेंस्ट द वॉल दीवार के सहारे। एंड देन और तब एज द नाइट केम जब रात आई द नॉर्थ विंड उत्तरी हवा बिगेन अगेन फिर से To blow began again to blow फिर से चलना शुरू हो गई। The rain बरसात स्टिल बीट अभी भी बीट आवाज़ कर रही थी। पड़ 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 आवाज़ होती है ना जब बारिश होती है। तो द रेन स्टिल बीट बरसात अभी भी तड़तड़ा रही थी, आवाज़ कर रही थी अगेंस्ट the window खिड़की के सहारे। When it was light जब रोशनी हो गई एनफ पर्याप्त द नेक्स्ट मॉर्निंग अगली सुबह जोन्सी अगेन कमांडेड जोन्सी ने फिर से आज्ञा दी, फिर से आ, कहा इल्तिजा की वैसे यहाँ आज्ञा क्या है? इल्तिजा की गुजारिश की that she be allowed कि उसको अनुमति दी जाए टू सी देखने की कि उसको देखने दिया जाए खिड़की के बाहर। The leaf was still there पत्ती अभी भी वहीं थी। जॉन्सी ले जॉन्सी लेट गई फॉर अ लॉन्ग टाइम लंबे समय तक लेटी रही लुकिंग एट it उसको देखते हुए। एंड then और तब she called उसने पुकारा टू स्यू स्यू को। Who was cooking जो कि पका रही थी समथिंग कोई चीज़ फॉर हर उसके लिए, यानी कि जॉन्सी के लिए टू ईट खाने को। I have been a bad girl मैं बहुत बुरी लड़की रही हूँ, मैं बुरी लड़की रही हूँ। I have been मैं रही हूँ अ बैड गर्ल एक बुरी लड़की स्यू स्यू से कह रही है जॉन्सी सेड जॉन्सी जॉन्सी ने कहा। समथिंग हैज़ मेड किसी चीज़ ने बनाया है, बाध्य किया है फोर्स किया है that last leaf उस अंतिम पत्ती को स्टे ठहरने के लिए देयर वहाँ पर टू शो मी मुझे दिखाने के लिए how bad I was कि मैं कितनी बुरी थी। It is wrong ये गलत है to want to die to want चाहना टू डाई मरना, मरने की इच्छा करना गलत है। I will try मैं कोशिश करूँगी टू ईट खाने की नाव अब। देखिए कि उसके अंदर जीने की इच्छा जागृत हो गई। काफ़ी देर तक इंतज़ार करती रही अंतिम पत्ती के गिरने की और जब वो अंतिम पत्ती नहीं गिरी तो उसको लगा कि वो गलत थी और वो खाने की इच्छा उसको होने लगी। जब व्यक्ति जीना चाहता है तो भूख भी लगती है। बट फ़र्स्ट लेकिन पहले ब्रिंग मी मेरे लिए लेकर आओ अ लुकिंग ग्लास एक आईना, एक दर्पण लेकर आओ सो that ताकि I can see myself मैं अपने आप को देख सकूँ उस आईने में। एंड then और तब I will sit up मैं बैठूँगी एंड वॉच you cook और तुमको खाना पकाते हुए देखूँगी।
एन आवर लेटर, एक घंटे बाद, she said, उसने कहा, स्यू समडे I hope, किसी दिन मुझे उम्मीद है, to paint the Bay of Naples, मैं नेपल्स की खाड़ी की तस्वीर बनाऊँगी। अब देखिए जैसे जैसे उसके अंदर जिजीविषा पैदा होती जा रही है, जीने की इच्छा पैदा होती जा रही है, तो सारी चीज़ें, अ, वो भविष्य के बारे में सोचने लगी है। और देखिए एक दूसरे से जुड़ी हैं चीज़ें। जब आप जीना चाहते हैं तो आप भविष्य के सपने देखते हैं, और जब आप भविष्य के सपने देखते हैं तो आप जीना चाहते हैं। तो मैं किसी दिन नेपल्स की खाड़ी की तस्वीर बनाऊँगी। The doctor came, doctor आया, इन द आफ्टरनून, दोपहर बाद। स्यू फॉलोड हिम, स्यू उसके पीछे गई, इनटू the hall, hall में, आउटसाइड जॉन्सीज रूम, जॉन्सी के कमरे के बाहर, टू टॉक टू हिम, उससे बात करने के लिए। The chances are good, अच्छी संभावनाएँ हैं, सैड the doctor, doctor ने कहा। He took Sue's thin shaking hand in his, he took उसने पकड़ा, स्यूज, स्यू का, थिन पतला दुबला, शेकिंग कपकपाता हुआ, हैंड हाथ, इन हिज अपने हाथ में। गिव हर गुड केयर, उसका अच्छे से ध्यान रखना, and she will get well, और वो अच्छी हो जाएगी। अब डॉक्टर ने जब देखा उसको तो डॉक्टर को उसके अच्छे होने की संभावनाएँ दिखाई देने लगी। एंड now, और अब, I must सी, मुझे देखना है, अनदर सिक पर्सन, एक और बीमार व्यक्ति को, इन दिस हाउस, इसी घर में। His name is Behrman, उसका नाम है बहरमैन, अ पेंटर, एक चित्रकार, I believe, मुझे विश्वास है। न्यूमोनिया टू, यानी उसको भी न्यूमोनिया हुआ है। Mike is an old weak man and he is very ill. Mike एक बूढ़ा कमज़ोर आदमी है और ये वो बहुत बीमार है। There is no hope for him, उसके लिए कोई उम्मीद नहीं है। बट we take him, लेकिन हम उसको ले जा रहे हैं, टू द हॉस्पिटल, अस्पताल, टुडे आज। We will make it easy, हम आसान करने करेंगे, we will make, हम इसको करेंगे, यानी उसकी मौत को, एज इजी, इतना आसान, फॉर हिम, उसके लिए, एज we can, जितना हम कर सकते हैं, यानी उसके जाने का रास्ता, उसकी मौत का रास्ता जितना आसान हम कर सकते हैं उतना करेंगे। द नेक्स्ट डे, अगले दिन, the doctor said to Sue, doctor ने स्यू से कहा, she is safe, अब वो सेफ है, सुरक्षित है, यानी कि नैन्सी अब बिल्कुल सुरक्षित है। You have done it, तुमने इसको कर दिखाया। फूड एंड केयर, भोजन और देखभाल। नाउ दैट्स ऑल, यही सब कुछ है।
एंड that afternoon और उस दोपहर के बाद Sue came to the bed Sue आई उस बिस्तर पर वेयर जॉन्सी ले, जहाँ जॉन्सी लेटी हुई थी। She put उसने रखी वन आर्म एक भुजा, एक बाह अराउंड हर उसके चारों ओर, यानी उसके कमर में अपना हाथ डाला। I have something to tell you मुझे तुमको कुछ बताना है she said उसने कहा। मिस्टर बहरमैन यानी जो बहरमैन था डाइड मर गया ऑफ़ निमोनिया निमोनिया से। टुडे आज इन द हॉस्पिटल अस्पताल में। He was ill वो बीमार था ओनली टू डेज़ केवल दो दिन से। समवन फाउंड हिम किसी ने उसको पाया ऑन the morning सुबह को ऑफ़ द फ़र्स्ट डे पहले दिन इन his room उसके कमरे में। He was helpless with pain वो बड़ा असहाय था दर्द से, उसको बहुत दर्द हो रहा था और किसी ने उसको अपने कमरे में पाया। His shoes उसके जूते एंड his clothes और उसके कपड़े वर वेट गीले थे and as cold as ice और इतने ठंडे थे जितनी की बर्फ़ होती है। एवरी वन वंडर्ड हर कोई सोच रहा था वेयर he had been कि वो गया कहाँ था। रात में जब तेज बारिश आई थी तब वो गया कहाँ था, हर कोई यही सोच रहा था। The night had been so cold and wild रात इतनी ज़्यादा ठंडी और इतनी ज़्यादा जंगली मतलब बहुत शोर शराबे से भरी हुई थी, हवा का, बरसात का शोर था। तो ऐसी रात में वो कहाँ गया था? एंड then और तब they found उन्होंने पाई सम थिंग्स कुछ चीज़ें। There was वहाँ पर था अ लाइट एक रोशनी, यानी शायद एक लालटेन या लालटेन या लैंप ऐसी कोई चीज़। That he had taken जो कि वो ले गया था आउटसाइड बाहर। एंड there वर और वहाँ पर थे his materials उसका सामान फॉर पेंटिंग तस्वीर बनाने का। There was paint वहाँ पर पेंट था ग्रीन पेंट हरा पेंट हरा रंग था एंड येलो पेंट और पीला रंग था एंड और लुक आउट द विंडो खिड़की से बाहर देखो डियर जॉन्सी से कह रही है सीयू कि देखो प्रिय, तुम खिड़की से बाहर देखो एट The Last Leaf उस अंतिम पत्ती की ओर ऑन the wall जो दीवार पर दिख रही है।
डिडंट you wonder, क्या तुम नहीं सोचती? वाई it never moved, कि ये कभी क्यों नहीं हिली? When the wind was blowing, जबकि हवा चल रही थी। ओह my dear, अरे मेरी प्रिय, it is Behrman's great masterpiece, ये बहरमैन का सर, महान सर्वोत्कृष्ट कृति है। ये मास्टरपीस बहरमैन का है, ये उसी ने बनाई है पत्ती। ही पेंटेड it, इसने बहरमैन ने उसको चित्रित किया। देयर, वहां पर, the night, उसी रात को, that The Last Leaf fall fell, जब के अंतिम पत्ती गिरी थी। अंतिम पत्ती तो गिर गई, उसी रात को गिर गई जिस दिन तेज बारिश और तेज हवा आई थी। बहरमैन ने ये पेंट की है पत्ती जिसने के नया जीवन दिया है जॉन्सी को। तो आपने दो चीज़ें देखी, एक तो बहरमैन ने अपनी लाइफ सेक्रीफाइस कर दी, तो मास्टरपीस आपकी सर्वोत्कृष्ट कृति वही है जो किसी की लाइफ बचाए। और दूसरी चीज़ आपने ये देखी कि जब हमारी will power strong होती है तो कैसे हमारी बीमारियां ठीक हो जाती हैं, कैसे हम फिर से जी उठते हैं। तो अपनी will power strong रखिए, अपनी सोच को सकारात्मक रखिए, खुश रहिए, जीते रहिए। धन्यवाद।